Swing Trading क्या होता है, स्विंग ट्रेडिंग कैसे करें, ये क्वेश्चन बहुत बार मेरे कमेंट बॉक्स पे आया है गाइस। तो आज इस वीडियो में हम बताएंगे कि Swing Trading Kya Hai और कैसे आप कर सकते हैं। स्क्रीन में आप दो स्टॉक देख सकते हैं, ये दो स्टॉक को मैंने सिलेक्ट किया है स्विंग ट्रेडिंग के लिए। यही दो स्टॉक में आज गाइस हम पैसा लगाएंगे। लेकिन उससे पहले थोड़ा हम चार्ट को देख लेते हैं। आप जिस भी चीज़ में ट्रेड करते हैं उसका थोड़ा बहुत पहले आपको चार्ट देखना होता है। चार्ट एनालिसिस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि स्टॉक का कंडीशन क्या है, स्टॉक या फिर इंडेक्स जिसमें आप ट्रेड कर रहे हैं उसका कंडीशन क्या है, वो अप जाएगा या डाउन जाएगा, किस मोमेंटम में है। तो बहुत सारा चीज़ चेक करने के बाद ही गाइस ट्रेड लेना होता है। सो गाइस आज जो हमने स्टॉक सेलेक्ट किया है दोनों स्टॉक, ये दोनों स्टॉक 52 वीक हाई में है और एक अच्छा खासा अपना रेजिस्टेंस लेवल तोड़ा है, ब्रेकआउट भी किया है। पहला स्टॉक जो हमारा गाइस ये वाला है, आप देख सकते हैं, ये स्टॉक एक अच्छा खासा ब्रेकआउट करने के बाद मार्केट में अभी अप साइड में मूवमेंट कर सकता है और ये 52 वीक हाई स्टॉक भी है। एंड साथ ही साथ और एक स्टॉक जो है ये भी सेम कंडीशन में है गाइस, ये भी 52 वीक हाई है एंड अपने जो रेजिस्टेंस एरिया है उसमें अच्छा खासा ब्रेकआउट किया है। तो हमारे हिसाब से यहाँ पर ये स्टॉक और ऊपर जाना चाहिए। नीचे जाएगा तो रेजिस्टेंस का जो लेवल है उसके नीचे ही हम निकल जाएंगे, उसके नीचे ही स्टॉप लॉस है और ऊपर के साइड में बॉक्स जहाँ तक है वहाँ तक हम टारगेट लेने का कोशिश करेंगे। तो फिलहाल हम इसमें पहले कुछ क्वांटिटी ऐड कर देते हैं। मैं एक ही बार में पूरा टोटल क्वांटिटी नहीं लेने वाला हूँ, मैं थोड़ा थोड़ा क्वांटिटी करके 5 स्टॉक, 10 स्टॉक, 20 स्टॉक, इस तरह से हम क्वांटिटी को बढ़ाएंगे। अभी फ़िलहाल हम 4 इसमें ऐड कर दिए हैं और इसमें हम और कुछ यहाँ पर ऐड कर देंगे। जैसे इसमें हम गाइस 10 स्टॉक और ऐड कर देते हैं और यहाँ पर हम थोड़ा वेट करेंगे, थोड़ा बहुत देखेंगे मार्केट का कंडीशन, मार्केट जिस तरह से चलेगा उस हिसाब से हम अपना क्वांटिटी ऐड करते करते जाएंगे। फ़िलहाल आप देख सकते हैं कि हमारा जो स्टॉक है वो नेगेटिव में चल रहा है। स्विंग ट्रेडिंग में गाइस सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको स्टॉक को सिलेक्ट करके रखना होता है कि आप किन स्टॉक में ट्रेड करेंगे। उसके लिए गाइस आपको थोड़ा बहुत मेहनत करना होगा, चार्ट वगैरह एनालिसिस करना होगा। अगर आप 52 वीक हाई स्टॉक में ट्रेड करना चाहते हैं तो आपको 52 वीक हाई स्टॉक वाले जो भी स्टॉक रहता है 52 वीक हाई में, उन स्टॉक को आपको छांट के निकालना होगा एंड उनमें से कौन सा स्टॉक में आप ट्रेड ले सकते हैं वो निकालना होगा। एंड गाइस फ़िलहाल जो अभी 12 बज गया है एंड 12 बजने बजे अभी आप अगर देखेंगे तो मार्केट मैं जहाँ जहाँ पर एंट्री मारा था वहाँ से मार्केट अप में ही है। दोनों स्टॉक दोनों ही स्टॉक अच्छा खासा अभी चल रहा है प्रॉफिट में।
एंड गाइस यहाँ पर हम थोड़ा और क्वांटिटी ऐड करेंगे। अभी यहाँ पर देख सकते हैं आप दोनों स्टॉक का परफॉर्मेंस ठीक ठाक चल रहा है। इसी तरह से गाइस आपको भी एनालिसिस करके निकालना है स्टॉक एंड आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस ये सब देखना होता है एंड साथ ही साथ आपको टारगेट एंड स्टॉप लॉस ये दोनों भी फिक्स्ड करना होता है। तो फिलहाल हम यहाँ पर कुछ पैसा ऐड करेंगे और एंड उसके बाद इसमें और कुछ क्वांटिटी हम ऐड कर देंगे एंड इसके बाद हम कल इसमें और कुछ कुछ क्वांटिटी यहाँ पर ऐड करेंगे। अभी आप देख सकते हैं लगभग दो ढाई परसेंट हमें आज ही प्रॉफिट मिल रहा है। अगर ये कैपिटल आपका बड़ा रहता तो आपको प्रॉफिट भी बड़ा ही मिलता। और आपको बता दें Swing Trading में आप ये मत सोचिए कि आप एक दिन में ही पैसे को बीस, लगभग बीस परसेंट पचास परसेंट एक दिन में ही निकाल लेंगे, जैसे हम ऑप्शन ट्रेडिंग में निकालते हैं, तो वैसा बिल्कुल भी यहाँ पर होने वाला नहीं है। यहाँ पर आपको खेलना होता है पाँच परसेंट, दस परसेंट, बीस, पंद्रह परसेंट, इसी के अंदर में आपको खेलना होता है। अगर आपको पाँच से आठ परसेंट, दस परसेंट मिल जाता है प्रॉफिट, तो वो प्रॉफिट आपको निकाल लेना चाहिए होता है Swing Trading के हिसाब से। एंड यहाँ पर आप बहुत ज़्यादा दिन तक होल्ड भी नहीं कर सकते हैं। आप करने का तो कर सकते हैं, लेकिन Swing Trading का नियम यही है कि इसे यहाँ पर आपको ज़्यादा होल्ड नहीं करने का। यहाँ पर आपको एक, अगर मान लीजिए कि एक दिन से लेकर एक महीना तक इतना आप होल्ड कर सकते हैं, तो एक दिन से लेकर एक महीने के अंदर में जितना भी आपको प्रॉफिट लॉस होता है आपको वहाँ से निकल जाना होता है। अगर मान लीजिए आप आज खरीदे, दो दिन बाद ही आपको सात आठ परसेंट प्रॉफिट मिल रहा है, तो वहाँ पर भी आपको वो प्रॉफिट लेकर निकल जाना होता है। सो गाइस हम यहाँ पर और कुछ क्वांटिटी ऐड कर देते हैं। यहाँ पर हम इसमें सात क्वांटिटी और ऐड कर दिए और इसमें भी हम कुछ क्वांटिटी और ऐड कर देते हैं। यहाँ पर हम और तेरह क्वांटिटी ऐड कर दिए, तो टोटल हमारा इसमें हो गया तेरह, इसमें हो गया चौबीस क्वांटिटी। इसमें कल गाइस हम और कुछ क्वांटिटी ऐड करेंगे एंड इसमें इसके बाद हम प्रॉफिट का जो एक्सपेक्टेशन करते हैं वो करते हैं फाइव परसेंट प्लस, यानी कि छः सात आठ दस बारह चौदह जो भी मिलेगा हम लेंगे, पाँच परसेंट के प्लस ही लेंगे। और लॉस अगर होता है तो दो ढाई परसेंट हम लॉस लेंगे और वहाँ से निकल जाएंगे। देखिए लॉस होने के बाद भी आप Swing Trading में यही एक बेनिफिट है कि लॉस होने के बाद भी आप यहाँ पर बैठे रह सकते हैं कि नहीं मुझे प्रॉफिट होगा तभी मैं निकलूँगा। अगर अच्छा स्टॉक रहा तो आप निकल सकते हैं। एंड गाइस ये दोनों स्टॉक कोई रिकमेंडेशन नहीं है कि आप इसमें ट्रेड कीजिए, जस्ट मैं अभी ट्रेड कर रहा हूँ। Swing Trading कैसे किया जाता है वो मैं आपको एक एग्जांपल, एक एजुकेशन के तरह आपको ये वीडियो दिखाया। तो अभी आके इस स्टॉक में ट्रेड करने मत जाइए, क्योंकि मैं जिस टाइम में ख़रीदा हूँ और वीडियो जिस टाइम में आप देख रहे हैं उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। तो अगर गाइस आप Swing Trading करना चाहते हैं या फिर स्टॉक मार्केट में Trading करना चाहते हैं, स्टॉक मार्केट में SIP mutual fund, stock market से कैसे पैसे कमाया जाता है, अगर आप इन चीज़ों के बारे में जानना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए। एंड गाइस अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो डीमैट अकाउंट का लिंक दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन पे एंड वहाँ पर कुछ बुक्स का भी लिंक दिया हुआ है। और अगर आप टेक्निकल एनालिसिस, चार्ट एनालिसिस सीखना चाहते हैं तो उसका एक छोटा सा कोर्स भी है, डिस्क्रिप्शन पे लिंक दिया हुआ है, आप जाके वो कोर्स भी बाय कर सकते हैं। ओनली टू हंड्रेड रुपीज़ का कोर्स है, वहाँ पर आपको।